नमस्कार, स्वागत है आपका India News पर और मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। भारतीय रिजर्व बैंक की ओर से यूपीआई लाइट की सुविधा शुरू हो गई थी ताकि डिजिटल पेमेंट को बढ़ा दिया जा सके। यूपीआई लाइट को सितंबर 2022 में यूपीआई से लेन देन प्रोसेस को आसान बनाने के लिए लॉन्च किया गया था। अभी तक इस सर्विस को फोन पे और पेटीएम जैसे प्लेटफॉर्म ने शुरू किया। पिछले कुछ सालों में यूपीआई से ट्रांजैक्शन बढ़ा है। देश के ज्यादातर शहरों में यूपीआई से पेमेंट किया जा रहा है। छोटे से लेके बड़े वेंडर्स की तरफ से यूपीआई यूज किया जाता है। मई 2022 जारी एनपीसीआई के सर्कुलर के मुताबिक देश भर में कुल यूपीआई ट्रांजैक्शन में 50 फीसदी दो सौ रुपए और उससे कम वैल्यू होती है। इस कारण ट्रैफिक बढ़ने से कई बार भुगतान अटक जाते हैं। इसके अलावा यूपीआई में पिन जोड़ने और अन्य प्रोसेस को फॉलो करने में भी समय लगता है। इस कारण तुरंत भुगतान शुरू करने और बैंकों में ट्रैफिक कम करने के लिए यूपीआई लाइट पेश किया गया था। आपको बता दें कि बीएचआईएम ऐप ने पहले ही यूपीआई लाइट से लेन देन की अनुमति दी है। वहीं पेटीएम अपने प्लेटफॉर्म्स पर यूपीआई लाइट शुरू करने वाला पहला डिजिटल भुगतान ऐप हो चुका है। क्या है UPI lite? UPI lite users को ऑन डिवाइस वॉलेट का उपयोग करके लेन देन करने की अनुमति देता है, ना कि लिंक किए बैंक अकाउंट से। इसका मतलब है कि आप बैंक के माध्यम से नहीं जाकर सिर्फ वॉलेट का उपयोग करके जल्द से जल्द पेमेंट कर सकते हैं। हालांकि आपको वॉलेट पर पैसे जोड़ना होगा। एक बार इस सुविधा से सेट हो जाएं तो उसके बाद यूपीआई लाइट वॉलेट यूजर्स को दो सौ रुपए तक के तत्काल लेन देन करने की अनुमति दे देता है। बिना यूपीआई पिन डाले या ट्रांजैक्शन की पुष्टि किए आप आसानी से ये पैसा किसी को ट्रांसफर कर सकेंगे। खास तौर पर यूजर्स यूपीआई लाइट में दिन में दो बार अधिकतम दो हजार रुपए जोड़ सकते हैं, यानी कि चार हजार रुपए हर दिन का उपयोग किया जा सकता है। यूपीआई लाइट से ट्रांजैक्शन करने पर फ्रॉड होने की संभावना कम रहती है, क्योंकि इसमें एक का लिमिट तक ही लेन देन की जा सकती है। बैंक लेन देन की डेली लिमिट की चिंता किए बगैर कम प्राइस वाले यूपीआई भुगतान कर सकते हैं। यूपीआई लाइट कम प्राइस वाले यूपीआई ट्रांजैक्शन को आसान बनाता है। इसके साथ ही यूजर्स बिना किसी शुल्क के यूपीआई बैलेंस को उसी बैंक अकाउंट में कभी भी वापस ट्रांसफर कर सकते हैं। जी हाँ, ऐसी तमाम अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहें और देखते रहें India News. धन्यवाद।